दोस्तों आप सब लोगों का एक बार फिर से स्वागत है Safety Mitr चैनल पे और आज का टॉपिक है अगर ADI, CLI और RLI से नहीं हुआ तो क्या करें। दोस्तों आज जो भी वीडियो देख रहे होंगे most probably well qualified and eligible होंगे CLI से ADIS करने के लिए। तो मुझे पता है आप लोगों का टाइम बहुत ही इम्पोर्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए मुझे at least three to four minute फिर भी चाहिए एक्सप्लेन करने के लिए और उम्मीद करता हूँ कि आपको रिग्रेट नहीं होगा अपने डिसीजन पे। लेकिन वीडियो एंड तक देखे भाई। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे यार चलो डायरेक्ट एंड पे चलते हैं क्या है, तो उन लोगों को बोलना चाहता हूँ कि एंड की क्या ज़रूरत है, आप अभी भी जा सकते हैं, लेकिन जब इतने दूर आ गए हो तो तीन से चार मिनट में क्या फ़र्क पड़ता है, आखिर देख तो लो बंदा क्या कहना चाहता है। हो सकता है कोई बात ऐसी आपके काम की निकल जाए जो आपकी लाइफ चेंज हो जाए। तो दोस्तों जिस टॉपिक के लिए हम लोग वीडियो देख रहे हैं उसके लिए समझना बहुत ज़रूरी है कि आखिर CLI की इतनी वैल्यू क्यों है। वो इसलिए दोस्तों कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ministry of labour and employment एक मिनिस्ट्री है जिसके अंदर डीजी फासली है। DG FASLI director general factory advice service and labour institute. जी हाँ, नाम से पता चलता है कि कारखाना सलाह सेवा एंड श्रम संस्था। तो इन शॉर्ट में मैं ये बताना चाहता हूँ कि DG FASLI basically ministry of labour को हेल्प करती है बहुत सारे कामों में, जैसे नेशनल पॉलिसी बनाना on occupation health and safety, फिर डॉग सेफ्टी, फैक्ट्री सेफ्टी, ये सब इसके अंडर में। और साथ में पांच इंस्टीट्यूट भी इसके अंडर में आती है जो ऑलरेडी आप लोग को पता है, RLI चेन्नई, फिर RLI Kanpur, R CLI central में, central Mumbai, central labour institute Mumbai, फिर उसके बाद है RLI Kolkata and RLI Faridabad. दोस्तों दो और हैं, एक अंडर कंस्ट्रक्शन है शिलोंग और दूसरा है जम्मू जो प्रपोज में है। तो दोस्तों अब हम आते हैं अपने मेन टॉपिक पे, बोले तो ADIS अगर इन पांचों इंस्टीट्यूट में अगर नहीं हुआ तो क्या करें। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले ये बता दूं कि पूरे महाराष्ट्र में MSBTE के अंडर में मोर और लेस पच्चीस कॉलेज हैं। महाराष्ट्र में पूरे ADIS के पच्चीस कॉलेज हैं। उस पच्चीस कॉलेज में से एक कॉलेज है CLI। जी हाँ, इस CLI की बात करो, Central Labour Institute एक कॉलेज है। तो दोस्तों बाकी के चौबीस कॉलेज को कंपेयर तभी हम कर सकते हैं जब हमें CLI college में जो ADIS होता है उसके उसके बारे में मालूम होगा। तो दोस्तों हम देखते हैं कि आखिर जो CLI में जो ADIS होता है उसमें क्या है, कैसे होता है, क्या पैटर्न है। तो दोस्तों सबसे पहले टर्म वर्क है जो फिफ्टी मार्क्स का होता है। मैं डिटेल में बाद में बात करूँगा और मे बी नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगा कि डिटेल में क्या टर्म वर्क क्या होता है। फिर उसके बाद प्रोजेक्ट वर्क है, फिर उसके बाद थ्योरी एंड पेपर प्रैक्टिकल है जो एट थ्योरी है एंड प्रैक्टिकल साथ में। फिर उसके बाद इन तीनों का जो मार्किंग जो होगा टोटल टोटल जो मार्किंग है इसका वो कितना है, ग्यारह सौ की मार्किंग है।
अब 1100 के मार्किंग हो गया। अब इसका क्या है कि इसका एग्ज़ाम कौन कंडक्ट करवाता है, सवाल यहाँ उठता है। तो एग्ज़ाम MSBTE कराती है, पेपर वगैरह भी जाहिर सी बात है MSBTE check करेगी। सर्टिफिकेट अवार्ड कौन करेगा, तो ADIS का तो MSBTE करेगी। दोस्तों फिर सवाल यहाँ पे ये बनता है कि बाकी के 24 कॉलेज का ADIS कैसे होता होगा। तो दोस्तों I need your 100% attention over here. जी हाँ, 100% ध्यान दीजिए, सेम एज इट इज़ होता है। ADIS certificate देखकर आप नहीं बता सकते कि ये सर्टिफिकेट CLI का है या अदर्स कॉलेज में से किसी एक का। हाँ, लिविंग सर्टिफिकेट हर कॉलेज का अलग अलग है, लेकिन बोर्ड सर्टिफिकेट एक जैसा होगा। इसलिए भाई मेन फ़र्क ये है कि CLI के पास रिसोर्स अच्छे हैं, अवेलेबल हैं, टीचर अच्छे होंगे, मार्केट में वैल्यू अच्छी है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि बाकी के 24 कॉलेज में कुछ काम का नहीं, ऐसा नहीं है। इसलिए अगर CLI में admission होता है वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात, लेकिन अगर नहीं होता है कोई बात नहीं यार, बाकी के 24 कॉलेज आप कर सकते हो, कुछ पता नहीं, आई मीन कुछ फ़र्क नहीं पड़ता ऑन द ग्राउंड. पूछे क्यों? क्योंकि मैंने अभी स्लाइड में आ, कौन कौन से कॉलेज की बात की, ये जितने मैंने ये जो फीचर्स मैंने बात की, किस कौन से कॉलेज की बात की, CLI की बात की है ना। लेकिन आप अगर गौर करेंगे, ध्यान देंगे तो मैंने कॉलेज का नाम चेंज कर दिया, ये देखिए 24। इट मीन्स बाकी के कॉलेज में भी यही फीचर्स है एज इट इज़. जो CLI में फीचर्स है वो बाकी के जो 25 में से जो बाकी जो 24 कॉलेज बचे उसमें भी यही सेम फीचर्स हैं। लेकिन कुछ लोग अभी भी कन्विंस नहीं है, उनके लिए ब्रांड ज़्यादा मैटर करता है, तो उनके लिए भी मेरे पास एक सॉलिड एग्जांपल है। आई होप उससे वो गारंटीड समझ आ, समझ जाएंगे। और मैं अपनी बात भी ख़त्म करता हूँ फिर। लेट्स सी, मैंने कहा कि 25 कॉलेज है टोटल, याद है आपको, इंक्लूडिंग CLI, टोटल 25 कॉलेज है महाराष्ट्र में जो ADIS कराते हैं, उसमें से CLI एक है। तो किसी भी कॉलेज में, किसी कॉलेज में 30 सीट है, किसी में 60, किसी में 90, किसी में 120, तो एक मान के एवरेज चलो कि हर कॉलेज में 60 सीट अवेलेबल है ADIS का। टोटल कितना होगा, 25 इंटू सिक्सटी इक्वल टू मतलब 1500 स्टूडेंट अपीयर होंगे MSBTE के लिए, ADIS के लिए हर साल, मान के चलो। तो उन 1500 में से अगर कोई बंदा टॉप करता है और वो बंदा बिलोंग करता है इन 24 कॉलेज वाले में से, तो क्या इसकी वैल्यू नहीं होगी? ऑफ कोर्स होगी यार, उसकी वैल्यू होगी, क्यों नहीं वैल्यू होगी? जिस बंदे के पास रिसोर्स नहीं था, कॉलेज का ब्रांड नहीं था, तो उसने टॉप किया, और अगर इसे रिसोर्स मिलता CLI जैसे कॉलेज में तो कितना और ग्रेड कर सकता था, कितनी उसके अंदर कैलिबर, कितनी स्किल है उसके अंदर।
अंडरस्टैंड? हर कोई एक्सेप्ट करेगा। इसलिए दोस्तों आपका टैलेंट, आपका स्किल, आपका लगन, आपका डेडिकेशन, आपकी पॉजिटिव एटीट्यूड मैटर करता है सर्टिफिकेट के साथ साथ। सिर्फ एक ब्रांड वाली सर्टिफिकेट नहीं है, बाकी सब आपके पास है, तो कोई गम नहीं है, कोई फर्क नहीं है, कोई नहीं रोक सकता आपको लाइफ में आगे बढ़ने से। आप रॉक कर सकते हो लाइफ में, वर्ल्ड में रॉक कर सकते हो। होप दोस्तों मैं अप समझाने में आपको सफल रहा हूँ, अगर नहीं रहा हूँ तो माफ़ करें, मैं अपनी पूरी कोशिश की आपको समझाने की। अगर इस वीडियो से आपको फ़ायदा हुआ तो ज़रूर कमेंट्स भी करें, लाइक भी करें, और इस तरह की वीडियो चाहिए तो आप सब्सक्राइब भी करें। और दोस्तों thank you very much for watching, और शेयर भी करें।